दिसंबर 1943 ईस्वी में लीग ने, है ना, कांग्रेस के भारत छोड़ो आंदोलन के नारे को, है ना, मुकाबले में नया नारा बांटो और भागो, है ना, अपने किस अधिवेशन में दिया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, कराची अधिवेशन में। अगला प्रश्न है कि भारत का विभाजन ब्रिटिश शासन की, है ना, किस योजना का परिणाम है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, माउंटबेटन योजना। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन में किस पार्टी की सरकार थी? ठीक है ना, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, लेबर पार्टी। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? ठीक है ना, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, अठारह सौ पचासी ईस्वी में। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारत राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना का श्रेय किसे है? ठीक है ना, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D, A O Hume. चलिए अगला प्रश्न है कि भारत, है ना, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे। ठीक है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, सी राजगोपालाचारी। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है कि स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था सी राजगोपालाचारी। चलिए तो देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल या अंतिम गवर्नर जनरल अगर बोले, अगर भारत लगा हुआ हो उसमें, ठीक है ना, तो इसका करेक्ट आंसर होगा स्वतंत्र भारत के प्रथम, ठीक है ना, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी राजगोपालाचारी। अगर आपसे सिर्फ ये पूछे, है ना, कि भारत का, है ना, प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड माउंटबेटन हो जाएगा। ठीक है ना, इस बातों के ऊपर आप ध्यान रखेंगे। और भारतीय गवर्नर जनरल बोले, है ना, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ना भारतीय गवर्नर जनरल, तो इस प्रकार से आपका आंसर होगा, है ना, भारतीय लग करके आए तो हो जाएगा सी राजगोपालाचारी। ठीक है ना। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारतीय, है ना, राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता, है ना, की थी। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, उमेश चंद्र बनर्जी। अगला प्रश्न है कि मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में कौन कथन सही है? ठीक है ना, ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, होम रूल लीग आंदोलन का समर्थन किया। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, है ना, अगला प्रश्न है कि सुभाष चंद्र बोस, है ना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, है ना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? तो ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, उन्नीस सौ अड़तीस एवं उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी दोनों में। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ है ना, उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में भारत आया, ठीक है ना। कौन इसके सदस्य नहीं थे, ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एवरी। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि क्लीमेंट, है ना, एटली, ठीक है, ने यह घोषणा कब की कि ब्रिटिश शासन जून 1948 ईस्वी तक भारत छोड़ देगा, ठीक है ना। ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी। अगला प्रश्न आपके सामने है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, ठीक है ना, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी लॉर्ड माउंटबेटन। और यही पूछे कि स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, अगर भारतीय अगर लगा हुआ रहे तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी राजगोपालाचारी। यहाँ पे भारतीय लगा हुआ नहीं है, यहाँ पूछा जा रहा है आपको स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, तो लॉर्ड माउंटबेटन। अगर यदि पूछता कि स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, याद रखेंगे भारतीय गवर्नर जनरल, है ना, तो हो जाएगा सी राजगोपालाचारी। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, तो इसका करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड माउंटबेटन। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि कैबिनेट, है ना, कैबिनेट मिशन योजना के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, है ना, डी, है ना, स्टेफोर्ड क्रिप्स। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है कि सीधी कार्रवाई की धमकी किसने दी? ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, मुस्लिम लीग। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि 15 फरवरी 1942 ईस्वी को सिंगापुर के पतन पर चालीस हजार भारतीय युद्ध बंदियों को लेकर आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की? आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, मोहन सिंह। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारतीय कांग्रेस, अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे, ठीक है ना। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, ए ओ यू. चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि जय हिंद का नारा किसने दिया? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना, सुभाष चंद्र बोस। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, चलिए अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के पृथक राष्ट्रीय पाकिस्तान की मांग कब उठाई? ऑप्शन आपके सामने है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1940 ईस्वी में। अगला प्रश्न है कि फॉरवर्ड ब्लॉक, है ना, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी की स्थापना किसने की? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना, ऑप्शन सी, ठीक है ना, सुभाष चंद्र बोस। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि सुभाष चंद्र बोस, ठीक है ना, सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद कहाँ पर आज़ाद हिंद फौज का गठन किया? ठीक है ना, ऑप्शन आपके सामने है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, है ना, सिंगापुर में, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई दिवस मनाया गया। ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, है ना, 16 अगस्त उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एनी बेसेंट। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि सुभाष चंद्र बोस ने हिंदुस्तान की अस्थायी सरकार की स्थापना की घोषणा सिंगापुर के, है ना, कैलो हॉल में कब की? ठीक है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी को। अगला प्रश्न है कि भारत को, है ना, विभाजित करने की माउंटबेटन योजना कब प्रस्तुत की गई? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। अगला प्रश्न है कि सांप्रदायिक समस्या सुलझाने हेतु कौन सा फार्मूला प्रस्तुत किया गया? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजगोपालाचारी फार्मूला। अगला प्रश्न आपके सामने है कि पाकिस्तान शब्द किसने दिया? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, है ना, चौधरी रहमत अली। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, है ना, अगला प्रश्न है कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब बना? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश सरकार की नीतियों से दुखी होकर, है ना, उपवास की घोषणा किसने की? ऑप्शन आपके सामने है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महात्मा गांधी। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1906। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ? ऑप्शन आपके सामने है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, है ना, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि शहीद ए आज़म, है ना, किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, है ना, सरदार भगत सिंह। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि ऑपरेशन जीरो आवर किस आंदोलन से संबंधित है? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, है ना, भारत छोड़ो आंदोलन।
तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कर बताएं और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।